मालदीव के बाद bangladesh के अंदर भी india out campaign स्टार्ट हुई पड़ी है और बड़ा सक्सेसफुल जा रही है और बहुत सारे International न्यूज़ आउटलेट्स ने इसको रिपोर्ट किया हुआ है, सच एज अल जजीरा ने इस पर लिखा है, वॉइस ऑफ अमेरिका ने लिखा है, निकाई एशिया में लिखा है, दुनिया भर में इस पर बात हो रही है। लेकिन इंडिया इसको काउंटर नहीं कर पा रहा, इस नैरेटिव को काउंटर नहीं कर पा रहा। एक नैरेटिव्स की कंफ्लिक्ट है ना असल में ये। मालदीव के अंदर जैसे इंडिया फर्स्ट नैरेटिव था, उसके विरुद्ध में india out नैरेटिव आया। ये नैरेटिव्स हैं बेसिकली। इसी तरह bangladesh में भी नैरेटिव्स हैं, दो नैरेटिव्स की क्लैश है आपस में, इंडिया फर्स्ट और india out वहां पर भी है। अवामी लीग वाले इंडिया फर्स्ट नैरेटिव को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, जबकि उनके विरोधी जो हैं वो india out वाले नैरेटिव, वही सेम मालदीव वाला हिसाब है। But the problem is that narratives की लड़ाई में India despite having massive media industry वो हमेशा हार रहे होते हैं। मतलब आप देखें कि अपने मुल्क के अलावा, अपने मुल्क में जो हिंदू मुस्लिम नैरेटिव है ना उसके अलावा तो वो तो ठीक तरीके से उनका मीडिया बेच लेता है, लेकिन बाहर इनके मुल्क के बाहर जो नैरेटिव बनते हैं उसको वो ठीक तरीके से इसलिए हैंडल नहीं कर पाते क्योंकि शुरुआती मराहिल में ही वो इन चीज़ों को मुख्तलिफ मुल्कों की कंस्पिरेसीज करार देकर और डिफ्यूज़ करने की कोशिश करते हैं, नाकाम कोशिश करते हैं। मालदीव के अंदर जो india out हुई थी तो उसको उन्होंने नाकाम तरीके से चाइना के ऊपर डालने की कोशिश की थी कि इसके पीछे चाइना है। और यहाँ पर जो bangladesh के अंदर हो रहा है सेम मिस्टेक रिपीट कर रहे हैं। इसको कभी पाकिस्तान तो कभी चाइना के ऊपर उनका मीडिया डालने में लगा हुआ है। हालांकि ये एक इशू है, मतलब वो जो india out नैरेटिव वाले लोग बात कर रहे हैं ना, इश्यूज हैं, और इसीलिए मैं कहता हूँ इश्यूज पे बात करें ताकि इफेक्टिव आपकी नैरेटिव बिल्डिंग हो सके। आप लोगों को बताइए bangladesh के अंदर कि आप क्यों ज़रूरी है। और इस सिलसिले में आज अच्छा लगा देख के कि पहली मर्तबा कोई ढंग का आर्टिकल नज़र आया Indian media के अंदर, और उसको पढ़ के राइटर की मेहनत भी नज़र आई, रिसर्च भी नज़र आई है, और लग रहा है उस आर्टिकल को पढ़ के कि उसने कुछ काम किया है। ये आर्टिकल लिखने से पहले कुछ रिसर्च, कुछ होमवर्क किया हुआ है और उसकी बुनियाद पे वो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि हम क्यों ज़रूरी हैं bangladesh के लिए, which is a very good thing. और मेरे ख्याल से that is the right way to do. आप लोगों को बताइए कि वाई वी आर इम्पोर्टेंट, ताकि इफेक्टिव नैरेटिव बिल्डिंग हो सके। ये ब्लेम गेम जो है ना, ये पीछे है तो वो पीछे है, इससे कुछ भी नहीं होता। आपने मालदीव के अंदर देख लिया ब्लेम गेम करके, ये काम नहीं करती इस तरह से। आपका अपोजिट नैरेटिव जो बात कर रहा है ना, उसका जवाब दीजिए और उनको बताइए कि वो क्यों गलत आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं और आप क्यों ठीक हैं। That is the right way to do. आज न्यूज़ 18 एक बड़ा इंडिया का न्यूज़ आउटलेट है, इसमें अरुण आनंद साहब ने एक बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा है। कहते हैं कि right word after Maldives India out campaign in Bangladesh, और इसमें उन्होंने ये भी बात ठीक की है कि feeding anti India sentiments specially among radical Islamists seems to provide fuel for the India out campaign in Bangladesh. However, there is also a growing concern about whether this campaign could spell economic trouble for Bangladesh. यानी एक एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स मौजूद हैं और वो एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स जो हैं वो india out campaign को फ्यूल कर रहे हैं वहाँ पे। इसका मतलब है कि सोसाइटी के अंदर पहले से ही एक तरह का आ, इंडिया के ख़िलाफ़ नाराज़गी थी। लोग जो है वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं थे इंडिया के मुख्तलिफ हवालों से, इंडिया के रोल से खुश नहीं थे। तो वो जो नाराज़गी है वो बेसिकली india out campaign को फ्यूल कर रही है। अब इसमें ग्राउंड रियलिटी पहले वो बता रहे हैं कि ग्राउंड रियलिटी क्या है, क्या लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं campaign को, नहीं कर रहे। तो उस पर वो लिखते हैं कि an Indian consumer good giant to its surprise faced a cold reception in Dhaka's Panthapath area where grocery shops refused to take new deliveries of Indian products that are otherwise received eagerly. This animosity is being propagated by creating a false bogey that India-Bangladesh bilateral relations seem to benefit India disproportionately. However, there is also a growing concern about whether this campaign could spell economic trouble for Bangladesh. वो कह रहे हैं कि जो bangladesh के अंदर इंडियन ब्रांड्स हैं उनको कोई अच्छी यानी कि रिस्पांस उनको नहीं मिल रहा, वहाँ पे लोग उसको नहीं ले रहे और इसी वजह से डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो भी उठाने से कतरा रहे हैं कि वो कह रहे हैं डिमांड ड्रॉप हो गई है, विच मीन्स के India out campaign is working, वहाँ पर ये काम कर रही है और लोगों के अंदर इसका असर पड़ रहा है। नाउ आगे जो वो बात कर रहे हैं, जो मैंने कहा कि उन्होंने होमवर्क किया हुआ है वो नजर आता है, उसमें वो बता रहे हैं बेसिकली अब कि हम क्यों जरूरी है। कहते हैं कि Dhaka's heavy dependence on India for essential commodities makes New Delhi a key trading partner of Dhaka as its second largest important source after China. ये आर्ग्यूमेंट्स होते हैं। देखें इस तरह होता है, वो शोएब चौधरी साहब की तरह नहीं कि वो ये भी एजेंट है, हर तीसरे लाइन में कोई ना कोई एजेंट घुसा देते हैं, मतलब बंदा बात ही ना करे इसके बाद। ये ठीक तरीका होता है कि आप लोगों को आर्ग्यूमेंट का जवाब आर्ग्यूमेंट से दें, लॉजिक और रीजनिंग से दें। इस आर्टिकल के अंदर आप देखें ना, उन्होंने बताया है कि चाइना के बाद तो हम ही तो सेकंड लार्जेस्ट इनका पार्टनर हैं ट्रेड के, और कहते हैं India is also Bangladesh largest export destination in Asia. The improvements in bilateral trade witnessed since 2011 when India announced duty free access to several Bangladeshi products and a new momentum since 2014 led to expansion and diversification of bilateral cooperation between the two countries, including successful resolving of long pending disputes such as land boundary agreement and uh, maritime dispute on territorial waters. अब इसमें देखिए उन्होंने कहा है कि ट्रेड के हवाले से हम बहुत बड़े प्लेयर हैं चाइना के बाद, लेकिन india out campaign के जो मानने वाले हैं वो कहते हैं ये वन साइडेड है, इसमें तो सारा एक्सपोर्ट ही एक्सपोर्ट है, इंडिया एक्सपोर्ट कर रहा होता है बहुत ज़्यादा और इम्पोर्ट जो है वो बहुत कम कर रहा होता है, और इस वजह से ये जो ट्रेड रिलेशन है वो आ, कुछ ज़्यादा बेनिफिशियल है नहीं। और इसमें वो ये भी कहते हैं कि जो ज़्यादातर कमोडिटीज़ आ रही होती हैं वो ऐसी कमोडिटीज़ हैं जो कि नॉन एसेंशियल किस्म की हैं, यानी ऐसा नहीं है कि हम बहुत बड़ी तादाद में ऐसी चीज़ें मंगवाते हो जो कि हम री एक्सपोर्ट भी कर रहे होते हैं, ऐसे नहीं है ट्रेड रिलेशन। तो वो इसका जवाब ये दे रहे होते हैं कि ये वन साइडेड ट्रेड रिलेशन है। और आगे वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पे बात कर रहे हैं जो कि india out campaign के अंदर डिस्कस होता रहता है। जो india out campaign के मानने वाले हैं वो इस नुक्ते को उठाते हैं, पानियों का मसला, वाटर डिस्प्यूट्स जो है। इस पे राइटर कहते हैं कि the conclusion of the historic water sharing agreement on the common river border Kushiyara following Sheikh Hasina's India visit in September 2022, a first since the 1996 Ganges water treaty. तो वो कहते हैं देखें पानियों का मसला जो है वो भी तो हम हल कर रहे होते हैं। कुशियारा जो दरिया है उसका हमने अभी आपने हाल ही में देखा कि 2022 में मसला हल किया। लेकिन मैं आपको बताऊं कि india out campaign के जो मानने वाले लोग हैं वो कहते हैं यार सत्तावन दरिया हैं bangladesh के अंदर, जो दरिया आते हैं, जो ऐसे दरिया जो कि दूसरे मुल्कों से आते हैं, तो वो 57 है, जिसमें से 54 इंडिया से आते हैं, चौवन। और इसमें जो सबसे बड़ा और सबसे मेन जो है that is Teesta. अब वो कहते हैं कि 1970 से लेकर अब 2024 आ गया है, हम मुसलसल इंडिया को कहते रहे हैं कि हमारे साथ तीस्ता का मसला हल करें और जो मेन रिवर्स हैं उनका मसला हल करें। तो चौवन रिवर्स हैं, उसमें से अगर एक आध अभी हल हो गया सत्तर साल के बाद तो ये तो बहुत ही कम स्पीड है। और तीस्ता की तो बुनियादी तौर पर बात कर रहे होते हैं कि तीस्ता का मसला हल नहीं हो रहा। और इसके साथ साथ फराका बैराज का मसला है, बॉर्डर से कुछ ही किलोमीटर दूर आपने बैराज बना दिया और पूरा का पूरा दरिया आप कंट्रोल कर रहे होते हैं गंगा रिवर उसको वहाँ से। तो ये एक बड़ा रीज़न है जो कि यहाँ पे india out campaign के अंदर आपको आ, सुनने में मिलता होगा और इसमें वैलिड आपको आर्ग्यूमेंट्स नज़र आते हैं। ये कोई ऐसी डिमांड नहीं है जो कि गैर कानूनी किस्म की हो, जायज़ डिमांड है bangladesh की कि तीस्ता का पानी का मसला क्यों नहीं हल हो रहा, जायज़ डिमांड है। तो यहाँ पर आपने कुशियारा तो लिखा है, but the problem is there, दस साल modi को भी हो गए ना, कम से कम दस साल के अंदर modi साहब ने भी तो ये मसला हल नहीं किया ना, वो भी तो फिर आप देखिए ना। तो ढाका वालों की डिमांड जो है लोगों की वो तो ठीक है कि ये मसला क्यों नहीं हल हो रहा। और आगे वो कहते हैं कि the successful conduct of joint feasibility study on comprehensive economic partnership agreement aimed at reduction of customs duties on traded goods and uh, simplification of trade norms that would broaden socio-economic opportunities for both, further boosted bilateral trade cooperation. अब ये जो चीज़ है ना, सीपा जिसे आप कहते हैं कंप्रीहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ये अभी पेपर पे है और इसको पेपर पे भी कई साल हो गए, तीन चार साल से ये पेपर पे ही है और ये अभी स्टार्ट ही नहीं हुई है, इस पे अभी तक निगोशिएशंस चल रहे हैं। तो ये जब होगी तब इस पे बात कर सकते हैं। लेकिन आगे इन्होंने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस की कि New Delhi's assistance to Dhaka during the COVID-19 pandemic was appreciated by one and all.
Mainly because of the connectivity initiative linking Chattogram and Mongla port to India's northeastern ports, whereby India was able to supply 4,000 tons of liquid medical oxygen to Bangladesh. Now ये बात उनकी ठीक है कि ऑक्सीजन की किल्लत यहाँ पर हो गई थी तो आ, इंडिया ने प्रोवाइड की थी, लेकिन वैक्सीन्स जो थी वहाँ पे एक मसला आ गया था। india out campaign के जो लोग बात कर रहे होते हैं वो इस इशू को भी रेज करते हैं। ये देखिए आपने पैसे तो एडवांस में पकड़ लिए थे वैक्सीन के, लेकिन वैक्सीन दी नहीं। और इसकी वजह पता है क्या है? इंडिया के पॉलिटिकल जो सर्कस है ना, वो मोदी साहब नंबर बढ़ाने के चक्कर में थे। वैक्सीन डिप्लोमेसी उन्होंने शुरू की थी। उन्होंने वैक्सीन डिप्लोमेसी इसलिए शुरू की क्योंकि उनको लारा लप्पा दिया गया था अमेरिका की जानिब से और क्वाड की जानिब से कि मैन्युफैक्चर यहाँ पे होंगी वैक्सीन कोविड की इंडिया में और डिस्ट्रीब्यूट फिर हम क्वाड वाले अपने प्लेटफॉर्म से करेंगे। लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। उल्टा उन्होंने क्या किया कि वो वहाँ पर अपने ही उनमें लगे रहे अमेरिकन और दीगर मुल्क जो थे क्वाड के, क्योंकि इतना बड़ा मसला था कोविड का तो हर एक को अपनी अपनी पड़ी हुई थी। इंडिया को बेचारों को उन्होंने साइडलाइन पे कर दिया। एज अ रिजल्ट इंडिया खुद बुरी तरह से, आपको याद होगा, कोविड के अंदर इंगेज हो गया था बुरी तरह से। यूपी के अंदर तो तबाही फेर दी थी कोविड ने। तो वो अपनी मदद करने के उनका मसला हो गया तो दूसरों की वो क्या मदद करते। तो एडवांस में पैसे नहीं पकड़ने चाहिए थे इस तरह से कोविड की वैक्सीन सप्लाई करने के हवाले से, जो कि bangladesh से पकड़े गए थे, लेकिन वैक्सीन सप्लाई नहीं की गई थी। तो ये भी वहाँ पर इशू रेज होता है कि पैसे ले लिए हमसे लेकिन वैक्सीन नहीं दी। और फिर वो नीचे आ, बता रहे हैं कि हमारी एक्सपोर्ट जो होती है वो 10.63 बिलियन डॉलर की bangladesh की तरफ होती है और इम्पोर्ट जो हम कर रहे होते हैं bangladesh से वो 1.86 बिलियन डॉलर्स का कर रहे होते हैं। और फिर वो बता रहे हैं कि हमने अब पचास हज़ार टन ऑनियन और एक लाख टन जो शुगर है वो भी रमज़ान की वजह से हम आपको दे रहे हैं। लेकिन इस पे जैसे कि मैंने शुरू में प्रोग्राम के बात की कि जो india out campaign को सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो कहते हैं कि ये जो डेटा है ना, दस अशारिया आठ छः अरब डॉलर की इंपोर्ट bangladesh की और सिर्फ one point eight six billion dollar की एक्सपोर्ट इंडिया को, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। वो कहते हैं आठ नौ बिलियन डॉलर का डिफरेंस है जो कि वन साइडेड ट्रेड को शो करता है। और इसीलिए वो जो एक कंप्रीहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट जो कि कई साल से पेंडिंग में है, वैसे तो इसको इंडिया को साइन कर देना चाहिए था जब बीआरआई आ गया bangladesh के अंदर। देखा जाए तो उसी वक्त इंडियन जो डिप्लोमेट्स हैं उनको स्पीड पकड़नी चाहिए थी, क्योंकि उनको ये अंदाज़ा लगाना चाहिए था कि ये बीआरआई आ गया है तो कंपटीशन बढ़ेगी, लेकिन वो हाथ पे हाथ रखे बैठे रहे। और अब ये जो कंप्रीहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट इन्होंने साइन करने का फैसला किया हुआ है, जो कि पता नहीं अभी भी कुछ कहा नहीं जा सकता कि कब साइन होगी, क्योंकि जियो पॉलिटिकल जो सिचुएशन है वो तब्दील होती चली जा रही है। नए नए एंगल्स निकाल रहे हैं उसमें से भी कि अगर Chinese goods made in Bangladesh के स्टैम्प के साथ आने लगे हमारे अंदर तो क्या होगा, तो ये हो गया तो क्या होगा, वो हो गया, तो इस तरह के बहुत सारे बहाने बना रहे हैं।
तो ये उस वक्त हो जाना चाहिए था ताकि इंडिया का जो एक टॉप का पोजीशन था ना वहाँ पे ट्रेड के हवाले से वो बरकरार रहता, लेकिन वो नहीं किया गया उस वक्त। और अब चूंकि ग्राउंड पे सूरत हाल आप देख रहे हैं खुद के india out campaign या india out सेंटीमेंट्स की वजह से चेंज हो रही है, तो इसीलिए आखिर में राइटर साहब कहते हैं कि the India out campaign therefore is likely to act as a stumbling block in the joint economic cooperation between the two and would prove to be more detrimental for Dhaka, considering its high reliance on India for essential commodities and the ease of trade because of shared boundaries between the two. One can only hope that the true intention behind this campaign, which is to weaken political stability within Dhaka and in fact bilateral cooperation between India and Bangladesh, gets exposed before Dhaka faces further economic turmoil in the face of growing inflation. अच्छा, मुझे वैसे दो पॉइंट्स इसमें मज़ीद मिसिंग नज़र आए जिस पे अच्छा होता कि राइटर साहब बात करते। एक तो उसमें बॉर्डर किलिंग का जो मसला है वो बुनियादी मसला है, उन्होंने इस पर बात नहीं की, वो होना चाहिए था इसमें कि नॉन लीथल जो वेपन्स हैं बॉर्डर पर इस्तेमाल करने के हवाले से उस पर बात होनी चाहिए थी, वो इन्होंने नहीं की, क्योंकि ये भी india out campaign के अंदर बेसिक मुद्दा है कि बॉर्डर पर बहुत ज़्यादा वहाँ पर कत्लो गारत होती है, लोग मरते हैं वहाँ पर, शहीद होते हैं बहुत ज़्यादा बीएसएफ की फायरिंग में। तो इन्होंने एक तो ये बात नहीं की, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, इंडिया की हार्ड लाइनर जो पॉलिटिक्स है ना, वहाँ बीजेपी की जो पॉलिटिक्स है hindutva वाली, उस पर थोड़ी सी बात करनी चाहिए थी, क्योंकि सबसे ज़्यादा डैमेज अगर इंडिया bangladesh रिलेशंस को किसी ने किया है तो उन्होंने किया हुआ है। हर दो चार रोज़ के बाद आरएसएस और बीजेपी के जो लोग हैं वो इन्वेजन की धमकियां देते रहते हैं कि हम जो है वो इन्वेड करेंगे। मिसाल के तौर पर चार पांच रोज़ पहले गोवा के चीफ मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने अखंड भारत की धमकी दे दी अगेन। उन्होंने कहा कि under Modi country moving towards Shivaji Akhand Bharat dream. तो ये इस तरह के जो बयानात टॉप के पोजीशंस पे बैठे हुए लोग देते हैं ना, ये भी इंडिया की पोजीशन को bangladesh के अंदर और रीजन के बाकी मुल्कों में ख़राब कर रहे होते हैं। अखंड भारत का मतलब आप इन मुल्कों की एग्जिस्टेंस के ऊपर हमला कर रहे होते हैं, आप उनको थ्रेट कर रहे होते हैं कि हम आपको इन्वेड करेंगे। और आरएसएस के जो लोग हैं, जो कि बीजेपी की पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इंडियन रूलिंग पार्टी की, उनके लोग भी bangladesh के खिलाफ बातें कर रहे होते हैं इस तरह की। अब तो बल्कि अगले महीने उनका मार्च में पंद्रह, सोलह और सत्रह मार्च को हर साल तीन रोज़ा इनका एक होता है प्रोग्राम, अखिल भारतीय प्रतिनिधि कहते हैं, उसमें ये साल भर का प्रोग्राम देते हैं। गुज़िश्ता साल इन्होंने जो अखिल भारतीय प्रतिनिधि की थी उसके अंदर उन्होंने bangladesh के ऊपर अटैक किया था, लफ्जी अटैक। उन्होंने कहा कि यहाँ से बहुत ज़्यादा घुसपैठ होती है और आबादी का तवाज़ुन बिहार और बंगाल और आसाम में तब्दील हो गया है। बेसिकली ये वहाँ के मुसलमानों को थ्रेट कर रहे होते हैं, उनको बांग्लादेशी बोल रहे होते हैं और उनको वापस भेजने की धमकियाँ दे रहे होते हैं। एएनआई की आप स्टोरी देख लीजिए दो चार रोज पहले की कि RSS to hold Akhil Bharatiya Pratinidhi Sabha in Nagpur from March 15 to 17। और इसमें जो लास्ट ईयर वाली थी ना, ये यही वाली जो साल भर का प्रोग्राम दे रहे थे, उसमें उन्होंने कहा था कि the imbalance of population in some parts of the country, specially in states like Bengal, Assam and Bihar bordering Bangladesh is also major cause of concern. तो उसमें वो कहते रहते हैं कि यहाँ बांग्लादेशी आते हैं और ये जो मुसलमान पॉपुलेशन बड़ी है बंगाल में और आसाम में, ये सारे के सारे बांग्लादेशी हैं। ये वाली स्टेटमेंट्स जो होती है ना, ये भी इंडिया और बांग्लादेश के अंदर पब्लिक टू पब्लिक रिलेशंस को ख़राब करने में मेन रोल प्ले कर रही होती है। यानी मसला ये है कि आपके यहाँ खुद तो हार्ड लाइनर हिंदुत्ववादी गवर्नमेंट है, हार्ड लाइनर जो अखंड भारत को मानते हैं, और आप चाहते हैं कि बांग्लादेश में सेक्युलर हों, पाकिस्तान में सेक्युलर लोग आ जाएं, दूसरी जगहों पे सेक्युलर्स आ जाएं, लेकिन हमारे यहाँ हार्ड लाइनर हो। ये भी जो मिसफिट है ना, आइडियोलॉजी का मिसफिट जो है, वो भी इंडिया के पब्लिक टू पब्लिक रिलेशंस को ख़राब कर रहा होता है। और एंटी इंडिया सेंटीमेंट्स को असल में जो चीज़ फ्यूल कर रही होती है ना इन मुल्कों में, वो खुद बीजेपी और आरएसएस है। तो प्रॉब्लम बेसिकली वहाँ पे है, न्यू दिल्ली के अंदर, वहाँ पे इसको सॉर्ट आउट करने की ज़रूरत है, बजाय इसको इर्द गिर्द के मुल्कों में ढूंढने के। क्योंकि अगर आप इस तरह इन्वेजन्स की बातें करेंगे ना खुलेआम या ढके छुपे अल्फाज में, तो reaction obviously anti India sentiments की सूरत में इन मुल्कों में आएगा।